Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो जैसा कि आप सभी के बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे कि बिहार का जो सातवां चरण शिक्षक भर-, भर्ती है वो कब तक होगी, बिहार में शिक्षक बनने के लिए उम्र कितनी चाहिए और 10 साल का छूट किसको मिलेगा, नियमावली और ctet में कितने नंबर होने चाहिए, ठीक है, सब पे हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो जो लोग नए आए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि तभी जाकर आपको जो भी भर्ती से रिलेटेड वीडियोज़ आती हैं, जो कि कहाँ पर कौन से स्टेट में वैकेंसीज आई हैं, वो आपको तभी पता चलेगा जब आप सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देंगे। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। तो चलिए मैं आपको देखिए डिटेल में बताऊंगी। सबसे पहले तो मैं ये आपको बताने वाली हूँ कि आखिर में ये शिक्षक भर्ती कब तक आएगी। तो आप सब जानते हैं धरना प्रदर्शन हुआ, स्ट्राइक हुआ, कैंडल मार्च हुआ, बट फिर भी सरकार जो है टस से मस नहीं हुई। It means कि आपको ये सब कुछ जो है चुनाव के समय पे आपको बहुत बड़ी भर्ती देखने को मिलेगी। और यकीन मानिए इसमें आप को, आप में से कोई भी निराश नहीं होगा, क्योंकि उम्र सीमा जो है ना उसमें भी छूट मिलेगी। उस टाइम पे जो नियमावली आएगी वो तो मैं आपको बताऊंगी, बट फिलहाल ज-, अभी जिस आधार पे सिलेक्शन हुआ है बच्चों का वो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगी। आपको पता है कि बिहार में बहाली आने वाली है, इसकी नियमावली क्या होगी, पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी, इसकी उम्र की बात करते हैं। उसके बाद से मैं आपको बिहार का भी बताने वाली हूँ। अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि अभी आप चाहे kvs का ले लो, डी ट्रिपल एस बी का ले लो, जो भी पीआरटी मतलब प्राथमिक होता है, उसमें वन टू फाइव में मिनिमम एज जो होती है ना वो अठारह होती है और मैक्सिमम एज होती है तीस साल। ये मैं जनरल का बता रही हूँ, ठीक है, बाकी कैटेगरीज में तो आपको पता ही है छूट मिलता है। टीजीटी जो कि जूनियर के लिए होता है सिक्स टू एट, इसमें इक्कीस साल आपका मिनिमम और पैंतीस साल आपका जो मैक्सिमम होता है। वैसे पीजीटी नाइन से ट्वेल्व चालीस साल होता है, ठीक है। तो ओवरऑल मैं आप ये अदर एग्जाम का बता रही हूँ। तो ओवरऑल अगर मैं बिहार की बात करूँ तो जैसे कि आपको पता है कि बिहार में जो प्राथमिक वाली वैकेंसी आने वाली है वन टू फाइव, इसमें मैं कैटेगरी वाइज आपको बताऊंगी। देखिए छूट तो मिलेगा ही इसमें, और दस साल की छूट मिली थी, तो आप जिस भी कैटेगरी से हैं उसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, आप उसमें दस साल ऐड कर लेना, आपको पता चल जाएगा। तो देखो मिनिमम एज तो अठारह साल से स्टार्ट होता है, बट अगर मैं जनरल की बात करूँ, जनरल में अगर आप मेल से हैं तो आपको सैंतीस, सैंतीस साल, ठीक है, और अगर आप फीमेल से हैं तो चालीस, बट इसमें दस साल की छूट मिली थी तो सैंतीस में दस जोड़ लीजिए और चालीस में दस, चालीस में दस जोड़ेंगे मतलब पचास साल, मतलब पचास साल वालों को भी नौकरी मिली है, ठीक है। और ये जो जुलाई दो हज़ार उन्नीस में आपकी बहाली हुई थी उस नियमावली के आधार पर बता रही हूँ। और छूट तो मिलेगा ही, क्योंकि चुनाव का समय है, अगर सरकार छूट नहीं देगी तो वोट कैसे मिलेगा। तो ये मैंने जनरल का आपको बता दिया। अब आप यहाँ पर देख लो, आप जनरल में मेल में हैं तो सैंतीस साल है, फीमेल में है तो चालीस साल प्लस दस साल की आपको छूट है। अब अगर मैं एस सी एस टी की बात करूँ तो आपको ही पता है इसमें थोड़ा सा जनरल से ज़्यादा छूट मिलेगी। मेल और फीमेल दोनों का बता रही हूँ, मेल और फीमेल दोनों हैं तो बयालीस साल चाहिए, ये आपका मैक्सिमम बता रही हूँ मैं, मिनिमम तो वही अठारह साल। अब बयालीस में दस जोड़ लो मतलब बावन साल, फिफ्टी टू ईयर्स के हैं आप तो भी आपको जॉब मिलेगी, ठीक है।
अब ओबीसी का देखिए, ओबीसी में वही, ओबीसी में एक होता है अत्यंत पिछड़ा वर्ग, एक होता है पिछड़ा वर्ग। अत्यंत पिछड़ा वर्ग में 40 है, चाहे पिछड़ा वर्ग में 40, और 10 साल इसमें जोड़ लीजिए मतलब 50 साल, ठीक है। ये आपका जनरल के ही जैसा है ओबीसी, बस एससी एसटी में थोड़ा सा और एक्स्ट्रा छूट मिल जाती है। ओके, तो ये मैंने आपको पीआरटी का बता दिया। अब जो लोग प्राथमिक के टीचर बनना चाहते हैं, आप, आप में से मैक्सिमम लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि इसमें एज देखिए ना कितना ज़्यादा है। जो लोग सोच रहे हैं कि हमारी एज बहुत ज़्यादा हो रही है, वो सब इसमें शामिल हो जाएंगे। अब चलो टीजीटी की बात करते हैं। टीजीटी में वही है आपका, अ, जो कि मैंने आपको बताया है, और जैसे इसकी नियमावली आएगी मैं आपको इस पर और भी डिटेल में बताने की कोशिश करूंगी। फ़िलहाल आप सोच रहे होंगे कि ये कौन सी है, तो देखिए यहाँ पर मैं आपको इसलिए बता रही हूँ, जुलाई 2019 में जो बहाली हुई थी तो नियमावली का जो आधार था वो 2012 था और उसी के बेस पे सिलेक्शन हुआ है, और इस बार भी वैसा ही होगा। कोई ज़रूरी, क्योंकि देखो छूट तो मिलेगा ही, क्योंकि सेलेक्ट आप देख रहे होगे वैकेंसी काफ़ी समय के बाद आ रही है, सिलेक्शन होना कितना मुश्किल हो चुका है आज के समय में, तो एज में ओवर एज जो हो रहे होंगे उनको कैसे मिलेगा। तो ये 10 साल के उस टाइम पे छूट मिला था तो इस टाइम पे भी मिलेगा, ठीक है। अब देखते हैं ctet में नंबर। ctet के नंबर के लिए बहुत क्वेश्चन आता है। देखिए जनरल और ओबीसी, जनरल और ओबीसी में अगर आप जनरल के हैं और आपका, आप मेल हैं तो आपको 90 नंबर चाहिए, आपका हो जाएगा। और बट फीमेल वालों को थोड़ी एक्स्ट्रा छूट मिलती है जनरल की, उनको 82 नंबर पे भी हो जाएगा। ओबीसी में मेल फीमेल दोनों हैं, बट आपका 82 नंबर है, आपका हो जाएगा। एससी एसटी में थोड़ा सा और छूट है, 75। ये मैं बिहार की बात कर रही हूँ, सेंट्रल नहीं, सेंट्रल तो वही आ जाएगा आपका, जनरल का 90 और 82 आपका OBC SC ST. But Bihar का थोड़ा सा डिफरेंट होता है, उसमें और भी ये जो है नंबर कम पे भी हो जाता है सिलेक्शन। तो जो फीमेल परेशान हो रही थी जनरल की, तो अगर आपके 82 नंबर हैं ctet में, don't worry, आपका हो जाएगा। अच्छा, 2-3 क्राइटेरिया मैं आपको बताना चाहूँगी। मान लीजिए कि आप फीमेल हैं, बिहार की हैं, बट आपकी शादी जो है, जो है दिल्ली के किसी लड़के से हो गई, किसी भी स्टेट के लड़के से हो गई, तो क्या आपको इसमें मौका मिलेगा? ऑफ कोर्स मिलेगा, क्योंकि आप लड़की तो हैं वहीं की ना, बिहार की ही, आपकी शादी हो चुकी है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, फिर भी आप बिहार में टीचर बन सकती हैं। दूसरा, कोई लड़की है फीमेल, ठीक है, और वो किसी और राज्य की है, मान लीजिए वो उत्तर प्रदेश की है, राजस्थान की है, मध्य प्रदेश की है, कहीं की भी है, और उसकी शादी जो है कहाँ पर हो गई, बिहार में, तो भी उसको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। चाहे आप बिहार के हो, कहीं और चले गए तो भी मिलेगा, आप बिहार के नहीं हो बट आपके, आपका सस, आपके सस, आपका ससुराल जो है बिहार में, तो भी आपको मिलेगा। तो I think आप समझ, समझ चुके होंगे। कोई भी दिक्कत हो दोबारा से पूछिएगा। और हाँ, मैंने आपको बता दिया है, उम्र भी बता दिया है, 10 साल का छूट आपने देखा है किस हिसाब से मिलता है। नियमावली जो है 2012 के आधार पर हुई थी और अभी भी उतना ही छूट मिलेगा, बट जैसे नई नियमावली आएगी वो भी मैं आपको बताना, बताना चाहूँगी। ctet में आपके नंबर हैं इतने, तो आप बेफिक्र रहिए, अच्छे से बस दूसरे एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए। डी ट्रिपल एस भी आने वाला है, आपका सिलेक्शन कंफर्म है, सारे रीजन्स भी मैंने आपको बता दिया है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, और चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना।